नागरिकता कानून को लेकर देश भर में विरोध प्रदर्शन जारी है। कई जगहों पर यह प्रदर्शन हिंसात्मक होता जा रहा है। NRC को लेकर भी उबाल देखने को मिल रहा है। कई लोग NRC यानी कि राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर के नियम को लेकर भ्रम की स्थिति में हैं। NRC अभी सिर्फ असम में लागू है, पूरे देश में लागू नहीं है। गृह मंत्रालय ने भी NRC के कागजात को लेकर भ्रम दूर करने की कोशिश की। गृह मंत्रालय ने कहा कि किसी भी भारतीय नागरिक को इसकी वजह से असुविधा का सामना नहीं करना पड़ेगा। नागरिकता के लिए भारत में जन्म से जुड़ा कोई भी प्रमाण पत्र मान्य होगा। ये प्रमाण पत्र जन्म तिथि या जन्म स्थान से जुड़ा हो सकता है। NRC के नियम 1 जुलाई उन्नीस सौ सतासी से पहले जिनका जन्म हुआ वो भारतीय नागरिक माने जाएँगे। जिनका जन्म 3 दिसंबर 2004 से पहले हुआ हो, जन्म के समय उनके माता या पिता भारत के नागरिक हों, वो भी भारतीय नागरिक हैं। 3 दिसंबर 2004 से पहले भारत के बाहर जन्मे लोग हैं, जिनके माता या पिता उनके जन्म के समय भारत के नागरिक थे, ऐसे लोग भी भारतीय नागरिक माने जाएँगे। भारत में 3 दिसंबर 2004 को उसके बाद जिनका जन्म हुआ हो, माता-पिता दोनों भारत के नागरिक हों या उनमें से कोई एक भारत का नागरिक हो। दूसरा, उसके जन्म के समय अवैध प्रवासी नहीं है, वो भी भारतीय नागरिक माने जाएँगे। अब NRC को लेकर बहस शुरू हो चुकी है। असम को छोड़कर देश में अभी NRC लागू नहीं है, लेकिन उसको लेकर भ्रम की स्थिति है। नागरिकता को साबित करने वाले कागजात को लेकर लोग कह रहे हैं कि आधार से लेकर वोटर आईडी कार्ड तक फर्जी बन जाता है, फिर कैसे भारतीय नागरिकों की पहचान हो पाएगी? कुछ अंदेशों के साथ NRC पर सवाल उठ रहे हैं। Bureau report, R nine TV. तो सवाल यही है कि NRC कितना जरूरी है, देश हित में कितना है, क्योंकि सरकार ने जो एक फैसला लिया पूरे देश में लागू करने का, हालाँकि अभी असम में लागू हुआ है सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस के तहत, लेकिन अब जो एक भ्रम की स्थिति फैलाई जा रही है कुलदीप, उस भ्रम की स्थिति को मुझे लगता है दूर करने की जरूरत है और बिना जाने समझे लोगों का विरोध करना, विरोध प्रदर्शन करना कहीं से उचित नहीं है, क्योंकि NRC जरूरी जी।
सबसे पहले तो हिंसक गतिविधियाँ बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, क्योंकि उसका परिणाम हमने देखा है, चौदह के आसपास लोगों की जान जा चुकी है, उससे हासिल क्या हुआ?
और महज उत्तर प्रदेश में, महज उत्तर प्रदेश में चौदह लोगों की जाने गई है जी, उससे ज्यादा होगा।
हाँ, और देश भर का आंकड़ा तो उससे ज्यादा होगा, तो क्या कुछ हासिल हुआ है? लेकिन हाँ, NRC को लेकर अगर मैं अपना पक्ष रखना चाहूँगा तो मैं ये कहना चाहूँगा कि NRC हालिया जो हमारे हालात हैं उसके मुताबिक वो बिल्कुल भी इस दौर में तो नहीं आनी चाहिए, अभी फिलहाल तो नहीं आनी चाहिए थी।
लेकिन देश हित के लिए एक बड़ा कदम है।
हाँ,
सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइंस में अगर असम में लागू किया गया, ठीक है, कई बार ऐसे एरर सामने आ जाते हैं जिसके बुनियाद पर लोगों को दिक्कतें होती हैं, लेकिन उसे खारिज नहीं किया गया जो लोग इस दायरे में नहीं आए। अभी प्रावधान है।
लेकिन आपको जब्बार ये समझना होगा कि NRC लागू क्यों नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर हमारा कोई घुसपैठियों को लेकर कोई आ, ये मामले जो सामने आ रहे हैं, इसकी सबसे बड़ी कड़ी कोई है वो है बांग्लादेश, जो प्रेजेंट का बांग्लादेश है, जो पहले पूर्वी पाकिस्तान था और उसके बाद वो बांग्लादेश बना, भारत ने उसका सहयोग किया और वहां से उस दौरान आपको पता है कि जब ये जंग छिड़ी तो बहुत से लोग, चाहे वो हिंदू हो वो मुस्लिम हो, वो अपनी जान बचा के भागे।
जी जी आए।
हालांकि जो असम एकॉर्ड में है वो 1971 तक के लोगों को 1971 तक के लोगों को नागरिकता देने की बात करता है, लेकिन उसके बाद जो आए लोग हैं उनकी प्रमाणिकता नहीं हो पाती।
जी
अब मैं ये समझना चाहूंगा, सिर्फ आपको लगता है कि किसी जंग, जहां जिस क्षेत्र में, जिस देश में जंग होती है, क्या जिस दिन जंग खत्म होती है उसी दिन सभी हालात सामान्य हो जाते हैं? नहीं, उसके 5-7 सालों तक उसकी रिकवरी नहीं हो पाती और वही वजह थी कि उसके बाद भी लगातार जो शरणार्थियों का दौर है वो जारी रहा, वो बंगाल या आसाम पहुंचते रहे।
ये ये एक एक विचार का, एक विमर्श का एक विषय यह हो सकता है कि उसकी जो डेडलाइन है, उसकी जो तारीख और तिथि है उसको आगे ले जाया जाए या फिर उसे वही रखा जाए, ये एक अलग बहस हो सकती है।
हम्म।
मगर इस बात को लेकर के ये कहा जाए कि NRC लागू करना ही गलत है और ऐसे में सरकार का ये एक्ट सिर्फ और सिर्फ हिटलरशाही है, किसी विशेष कौम के लोगों को देश से बाहर करने की साजिश है, तो ये तो पूरे तौर पर गलत बयानी है और इसी से जनता को भ्रमित करने की कोशिश कुछ लोगों की हो रही है और कहीं ना कहीं वो कामयाब भी हो रहे हैं, क्योंकि अगर ऐसा ना होता तो सीएए को लेकर के ये हिंसात्मक घटनाएं इस वक्त मौजूदा वक्त में सड़कों पर देखने को नहीं मिल रही होती।
तो पहली बात तो देखो जब्बार, ये समझना पड़ेगा कि दरअसल अभी जो हिंसा हो रही है मैं उसे बिल्कुल गैर वाजिब कहूंगा, क्योंकि सी डबल ए को लेकर तो कोई हिंसा होनी ही नहीं चाहिए। अगर कोई खौफ है किसी को तो सी डबल ए के बाद NRC लागू किया जाएगा। आपने देखा NRC असम में लागू किया गया, सुप्रीम कोर्ट की देखरेख में वो लागू हुआ, उस पर 1600 करोड़ रुपए खर्च किए गए। आप लगाइए अंदाजा, इतना बड़ा बजट जिसमें बहुत सी चीजों का बजट जो है पूरा हो जाता है, 1600 करोड़ खर्च होने के बावजूद क्या हुआ, उसको कोई नतीजा निकला?
नहीं, लेकिन इसको बुनियाद बना करके कि अगर पैसे ज्यादा खर्च हुए हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
यही, ये देखिए, ये पूरा पॉलिटिकल जब्बार, ये पूरा पॉलिटिकल स्टंट भी हो सकता है। अगर आपने एक NRC को पिछले 3-4 सालों में कंप्लीट किया या फिर सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस पे पिछले एक साल में बहुत ज्यादा अमल इसमें किया गया और उसके बाद पहले जो पहली लिस्ट आई उसमें 40 लाख जो थे वो घुसपैठिए माने गए, अब जो फाइनल लिस्ट आई उसमें 19 लाख घुसपैठिए माने गए। अब 19 लाख जो फाइनल लिस्ट आने के बाद, हालांकि उनके पास अभी बहुत से ऑप्शंस हैं, हाँ बहुत से ऑप्शंस हैं, लेकिन अब सरकार भी इस पर आगे नहीं बढ़ना चाहती।
रास्ते विकल्प हैं, विकल्प हैं उसमें, ट्रिब्यूनल एक बड़ा रास्ता उसमें
अब आप ये भी तो बात समझिए ना कि सरकार पर, सरकार भी इससे आगे नहीं बढ़ना चाहती। वजह क्या थी? वजह वोट बैंक भी है, क्योंकि आपको पता है कि जो लोअर आसाम है, जो ब्रह्मपुत्र से नीचे का सारा इलाका है, वहां पर बंगालियों की तादाद बढ़ चुकी है।
जी
आसाम एकॉर्ड की बात की जाए, उन्नीस सौ पिचासी में जो हुआ उसमें आम सहमति यह बनी थी कि कोई भी शरणार्थी हो जो बांग्लादेश से वहां आया, वो शरणार्थी चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, पारसी, सिख हो, कोई भी हो, अगर उसे घुसपैठिया माना जाएगा तो सभी को बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा।
बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा, ठीक है।
अब इसमें आपको लगता है कि जो आपने ये NRC की है असम में, उसमें आपको लगता है कि अब ये आंकड़ा तो बिल्कुल वैसा नहीं आया जो आपके अकॉर्डिंग होना चाहिए था। फिर क्या हो रहा है? अब सी डबल ए लाया गया। सी डबल ए के तहत जो इस्लामिक राज्य है, माना वो इस्लामिक राज्य है, धार्मिक आधार पर वहां प्रताड़ित नहीं हो सकते लोग, लेकिन भारत तो एक सेकुलर राज्य है ना, भारत तो एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, उसमें धर्म के आधार पर इस तरीके का कानून लाना यही भ्रम की स्थिति खड़ी करता है।
मगर यही यही इसी इसी बिंदु पर इसी बिंदु पर कुलदीप, यहां पर थोड़ी सी कंफ्यूजन और भ्रम की स्थिति लोगों में हो जाती है जब सीएए को लेकर के NRC से उसका ताल्लुक देखते हैं लोग। लोगों को यह लगता है कि NRC में जो लोग अब गैर मुस्लिम अल्पसंख्यक है बाहर के लोग, उनको नागरिकता देने के लिए ही सीएए को लेकर के आया गया है। ये दोनों को जब इंटरकनेक्ट करते हैं तो फिर यहां पर भ्रम की स्थिति बनती है और, और यही एक बड़ी वजह हो जाती है जो कि सड़कों पर तस्वीरें आगजनी से लेकर के पत्थरबाजी की इस वक्त सामने आ रही है। और इसीलिए ये साफ करना बेहद जरूरी है कि सीएए एक अलग कानून है जो कि कानून पहले से था, उसमें केंद्र की मोदी सरकार ने कुछ अमेंडमेंट भर किया है। यह कानून पहले कांग्रेस ही की सरकार में बना था, मौजूदा वक्त में भारतीय जनता पार्टी ने महज उसमें कुछ अमेंडमेंट किया है।
लेकिन ये जब्बार आपको समझना होगा, ये जो अमेंडमेंट कर दिया गया है ये धार्मिक आधार पर यह अमेंडमेंट हुआ है। धार्मिक एक एक समुदाय को छोड़ दिया जाता है और बाकी सभी समुदाय को समावेश हो, होगा। लेकिन हां, मैं मानता हूं कि गृहमंत्री ने पटल पर खड़े होकर साफ तौर पर यह कहा है कि तीन इस्लामिक राज्य हैं जहां पर धर्म, धार्मिक आधार पर लोगों को प्रताड़ित किया गया, वो अल्पसंख्यक समुदाय, उनका ये घर बनता है भारत, वो यहां नहीं आएंगे तो कहां जाएंगे। मैं बिल्कुल इस बात से राजी हूं कि वाकई उन्हें शरणार्थी के तौर पर जो रह रहे थे अब नागरिकता मिल जानी चाहिए, लेकिन एक समुदाय को छोड़ा जाता है, फिर भ्रम की स्थितियां आती है। फिर वो भी ऐसा नहीं है कि आपने उसे बंगाल या असम तक सीमित रखना है NRC को, आप चाहते हैं कि देश भर में NRC हो। अब जब देश भर में NRC होगा तो लोग जो गरीब हैं, हाँ।
नहीं नहीं, इसके पीछे वजह, इसके पीछे वजह आप, आपकी चिंता मैं बिल्कुल सही तरीके से देख रहा हूं, समझ रहा हूं कि आपकी जो चिंता है वो जायज है, मगर NRC सिर्फ असम में लागू कर देने भर से या नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में लागू कर देने से, वेस्ट बंगाल में लागू कर देने से इसे समस्या का समाधान नहीं होगा। आप देखिए, हमारे देश में खास तौर पर 80 के दशक से लेकर के घटनाएं जो शुरू होती हैं, या नब्बे के दशक से जिस तरीके से आतंकवादी गतिविधियां शुरू होती हैं, देश में जो हमारी खुफिया एजेंसीज हैं उनके इनपुट के आधार पर अलग अलग अंदाज में, अलग अलग भेष में बहुत सारे स्लीपर सेल्स जिनका ताल्लुक आतंकी संगठनों से होता है देश के अलग अलग हिस्सों में रह रहे होते हैं। कई सारे ऐसे लोग पकड़े गए हैं जिन्होंने नाम बदला, जिन्होंने भेष बदला और जिन्होंने आधार कार्ड से लेकर राशन कार्ड सब कुछ बनवा लिया। भारत के एक तौर पर देखा जाए कि नागरिक के तौर पर रहना शुरू कर देते हैं। जाहिर तौर पर यह बड़ा आसान है, कई सारी ऐसी खबरें आपने भी दिखाई, हमने दिखाई, कवर किया कि कैसे फर्जी आईडी कार्ड, फर्जी राशन कार्ड, फर्जी वोटर आईडी कार्ड, फर्जी आधार कार्ड सब कुछ बन जाता है। इसीलिए अब इन इस सिस्टम को दुरुस्त करने के साथ साथ पूरे देश में NRC लागू करना देश हित में लिया जाने वाला एक बड़ा फैसला है, इसलिए इसको खारिज नहीं किया जा सकता है।
जब्बार, मैं बिल्कुल आपकी बात से एग्री करता हूं, बिल्कुल आपकी बात से एग्री करता हूं। देश भर में भी NRC होना चाहिए, क्योंकि कोई देश ऐसा बचा नहीं है जो अपने नियम नहीं बनाता, खुद के नागरिकों को प्रमाणित करने के लिए नियम नहीं बनाता, बनाने भी चाहिए। ये कोई धर्मशाला नहीं कि कोई भी आकर यहां बस जाएगा, क्योंकि हमारे खुद के रिसोर्सेज बड़े अनलिमिटेड।
तो फिर आपत्ति आपत्ति क्यों? इसी बात से इसी बात से तो आपत्ति लोग जता रहे हैं कि साहब आप अपने नजरिए से अपने हिसाब से कर रहे हैं।
आपत्ति है, आपत्ति है, देखिए जब्बार, आपत्ति ये है, आपत्ति यह है जब्बार, आपत्ति यह है कि बहुत से लोग जब यहां पर आएंगे, शरणार्थी आएंगे या आ चुके हैं, बस चुके हैं। अब हम असम और बंगाल को हम मान लेते हैं कि बांग्लादेश से बहुत बड़ी तादाद में लोग शरणार्थी पहुंचे थे, उन्होंने रोजगार के लिए या किसी भी वो धर्म के थे वो आ गए, असम में भी आ गए, बंगाल में भी आ गए, ठीक है। यहां का आप NRC करवाइए, यहां आप समझते हैं कि आपको लगता है कि बांग्लादेश से प्रताड़ित होकर कोई असम अपने बॉर्डर पार करके इस तरफ आ गया है, ठीक है, यहां पर भी आप NRC करके कानून कुछ ऐसा होता जो यहां के लोगों को धार्मिक आधार पर शरणार्थी बना लेता, नागरिकता दे देता, मुस्लिम समुदाय को भले ही छोड़ देता।
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
लेकिन जब आप NRC लागू करेंगे पूरे देश भर में, देश भर में तादाद बांग्लादेशियों की या फिर इलीगल माइग्रेंट्स की उतनी नहीं है, आपको समझना होगा।
मगर यहां एक चीज मुझे लगता है कि जनता में भ्रम और कंफ्यूजन की स्थिति ना पैदा हो, क्योंकि हम शहरी हैं, हम नागरिक हैं, आप नागरिक हैं, जो भी भारतीय हैं, जो कि जिनके पास नागरिकता है, उनको इस पूरे मामले में खतरा किस बात का है?
अब देखिए जब जब बार होगा क्या, अब देखिए एक समुदाय जो समुदाय एक जो डर क्यों रख रहा है अपने अंदर, वो ये रख रहा है कि देश भर में NRC लागू होता है तो फिर छह समुदाय तो ऐसे हैं जो अपने दस्तावेज प्रमाणित तौर पर उन्हें प्रमाणित कर पाते, नहीं कर पाते, नहीं भी कर पाते, तो फिर उनको नागरिकता मिल जाएगी।
क्यों डरने की जरूरत है? क्यों डराया जा रहा है बार बार? उसकी जरूरत नहीं है, नागरिकता मिल जाएगी। ठीक है,
और मुस्लिम धर्म को यही इस बात से लग रहा है कि अगर वो अपने आप को आ, आ, मतलब दस्तावेज नहीं दे पाते, प्रमाणित नहीं कर पाते, तो फिर
नहीं नहीं, लेकिन देखा जाए, अगर सही तौर पर देखा जाए, यही वो बिंदु है जिसको लेकर के मुस्लिमों में भ्रमित करने की मुसलमानों को कोशिश की जा रही है,
सबसे बड़ा बिंदु यही है। लेकिन हाँ, ये बात जब्बार मैं कह दूं कि बहुत से लोगों को शायद यहां तक वो पहुंच नहीं पाए हैं, उनको नहीं पता है कि हाँ, उनको सिर्फ भ्रम की स्थिति में रखा जा रहा है।
पहुंच नहीं पा रहे हैं, उनकी समझ में ये बातें नहीं है, क्योंकि इसमें इसमें देश के मुस्लिमों के लिए कोई खतरा नहीं, देश के मुस्लिमों को नागरिकता से जुड़े हुए किसी तरह की कोई समस्या पैदा नहीं होगी, बल्कि ये उन लोगों के लिए है जो विदेशों से आए, जो भारत के बाहर के मुल्कों के मुस्लिम हैं, जो लोग यहां पर शरणार्थी के तौर पर अपने आप को बता रहे हैं, लेकिन वो घुसपैठिए हैं, उनका ताल्लुक किस संगठन से है, कौन वो लोग हैं, जेन्युइन वो लोग हैं, उन पर सरकार ने ये नहीं कहा है, नहीं नहीं, सरकार ने ये नहीं कहा कि सभी लोगों को बाहर कर दिया जाएगा, सरकार ने कहा कि नागरिकता देने का प्रावधान रहेगा, इस कानून का फायदा भर उनको नहीं मिलेगा।
देखिए जब्बार, आपको यह समझना होगा कि भारत, मैं मैं समझ गया आपकी बात, मैं बिल्कुल समझ गया जब्बार, लेकिन आप, आपको यह समझना होगा, समझ भुखमरी के जब्बार एक चीज मेरे को बताइए कि भुखमरी के इंडेक्स में भारत का स्थान बहुत अच्छा है क्या? नहीं, बहुत बुरा है।
नहीं नहीं नहीं, बहुत खराब है, बहुत खराब है, ठीक है,
तो जिस देश में इतने लोग तीस फीसदी या उससे थोड़े कम भूखमरी की कगार पर भी हों, वो दो वक्त का निवाला नहीं ले पाते हैं, वो अपने दस्तावेज दस्तावेज बना के क्या तैयार रखते होंगे।
मगर सरकार सरकार प्रशासन मदद करने के लिए तैयार है।
और उसमें से भी सच्चर कमेटी के, सच्चर कमेटी की अगर बात की जाए तो उसने साफ तौर पर कहा है कि मुस्लिमों की हालत तो बहुत ज्यादा बदतर है, दलितों से ज्यादा बदतर है।
बद से बदतर, बद से बदतर है।
उनके पास क्या दस्तावेज सबके पास होंगे?
लेकिन लेकिन मेरा कहना यह है, मेरा कहना यह है, ये कागजात का रोना, ठीक है, ठीक है, चले आपकी इस चिंता को हम जायज मान लेते हैं, लेकिन इस आधार पर कि साहब किसी के पास कागज नहीं है, कागज नहीं, दस्तावेज नहीं, कभी ना कभी तो सबको अपना दस्तावेज तो बनवाना ही पड़ेगा ना।
नहीं होंगे। सबके पास नहीं होंगे तो आपको एक आधार मिल जाएगा कि जिसके पास डॉक्यूमेंट नहीं है वो देश का नागरिक नहीं है। हम्म हम्म हम्म
जिनके पास नहीं है, खो गए हैं, कोशिश करें, साबित करें, सरकार मदद करेगी, प्रशासन मदद करेगी, वो अपने कागजात को तैयार कराएँ। आज जबकि हम 21वीं सदी में, आप देखिए हर चीज का डिजिटलाइज डिजिटलाइजेशन हो चुका है, तो अगर आपको अभी अपने कागजात की फिक्र नहीं, तैयारी नहीं, तो आप कब करेंगे?
ये देखिए जब्बार, हाँ बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मैं समझ गया आप किस और इशारा कर रहे हैं। हाँ बिल्कुल, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं।
यही एक मौका है जिसकी बुनियाद पर कम से कम लोग अपने आप को प्रिपेयर करें।
और यही एक मौका है जब्बार, जब्बार, जब्बार यही एक मौका है दरअसल कि यहां पर आकर सरकार को अपना स्टैंड पूरी तरह से क्लियर करना चाहिए, उसे बताना चाहिए कि जो गरीब आदमी है जिसके पास दस्तावेज नहीं होंगे, खास तौर पर क्योंकि जो ज्यादा तलवार लटकेगी वो मुस्लिमों पर लटकेगी, तो उनको सेटिस्फाई करने के लिए उन्हें बताना चाहिए कि जो लोग इस बात से डर रहे हैं कि अगर दस्तावेज कम पड़ गए तो क्या उनकी नागरिकता पर सवाल खड़ा हो जाएगा, ऐसे लोगों को बताना चाहिए कि नहीं, आपकी नागरिकता पर सवाल नहीं खड़ा होगा, आपके लिए यही ऑप्शन होंगे।
नहीं, सरकार तो सरकार कर रही है। सर, आप बताइए, NRC जब से NRC का प्रोसेस जब से शुरू हुआ, इस बीच में सरकार ने लगातार ये बताया, पार्लियामेंट के अंदर सरकार की तरफ से, गृह मंत्रालय की तरफ से, गृह मंत्री की तरफ से, सरकार में बैठे हुए नुमाइंदों की तरफ से बार बार ये कहा जा रहा है कि साहब भ्रमित मत कीजिए, लोगों को गुमराह मत कीजिए, क्योंकि असली कहानी यह है, लेकिन भटकी हुई कहानी यह है।
जैसे वैसे हाँ। हम्म तो जब्बार सरकार मार्गदर्शन कर दे ना, सरकार मार्गदर्शन नहीं कर पा रही। यही हालांकि आज मैंने एक ट्वीट पढ़ा जो गृह मंत्रालय का ट्वीट था, उसमें बहुत अच्छी बात पढ़ी, लेकिन वो कहां तक पहुंची है, उसकी रीच कहां तक है, मेरे तक, आप तक, कुछ पढ़े लिखे लीट वर्क तक है। वो जो ट्वीट है वो शायद अगर उसका भाव जो है आम जनता को, खासतौर पर मुस्लिम समुदाय को समझ आए तो बहुत हद तक वो सेटिस्फाई हो जाएगा। आज गृह मंत्रालय का जो ट्वीट है उसमें यह कहा गया है कि जो गरीब हैं, जिनके पास अपने दस्तावेज नहीं है, उनको भी बहुत कुछ खुद को प्रमाणित करने के उपाय दिए जाएंगे। वो क्या उपाय हो सकते हैं कि वो अपनी कम्युनिटी से, अपने समुदाय से वो विटनेस लाकर अपनी बातों की, अपनी दलीलों को रख सकते हैं और साथ में एफिडेविट के जरिए, विटनेस के जरिए अपने समुदाय से, अपने क्लरिजिस जो हैं उनके जो मौलवी होंगे उनसे लिखवा कर कि मैं इसको जानता हूं, ये मैं समझता हूं, ये इस मोहल्ले में रहता है, ये बातें भी अब सामने आएंगी।
जी
लेकिन सरकार ने ये देर कर दी ट्वीट को करते करते। मैं ये समझता हूं कि
नहीं नहीं, ये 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 प्रावधान तो देश के अंदर है ही है। जैसे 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 आप आ, आप अगर किसी दूसरे
नहीं नहीं देखिए देख, तो भ्रम की स्थिति कौन बना रहा है जब्बार?
ये हाँ।
दूसरे राज्य के शहरी हैं, अगर आप दिल्ली के अंदर रहते हैं, आपको अगर आप दिल्ली से पासपोर्ट या कोई ऐसे दूसरे कागजात बनवाने हैं, आपके पास यहाँ का कुछ नहीं है, तो फिर उस एड्रेस के लिए इलाके के पुलिस स्टेशन से और डीसीपी की तरफ से एक सर्टिफिकेट इशू किया जाता है, जो पुलिस थाना आपके बारे में एक करेक्टर सर्टिफिकेट इशू करता है कि हाँ ये यहाँ के, इनका परमानेंट एड्रेस ये है, ये यहाँ के रहने वाले हैं और इनको ये चीज देने में कोई दिक्कत नहीं।
हम्म। हम्म।
तो एक प्रावधान देश के अंदर पहले से बना हुआ है। अब सरकार इस बात को धीरे धीरे लोगों के सामने ला रही है, लेकिन सरकार अपनी बात को सही अंदाज में उन लोगों तक पहुंचाए इससे पहले ये जो बीच के लोग हैं जो भ्रमित करके अपनी सियासी फसल काटने की कोशिश में लगे रहते हैं, वो उन लोगों को समझने ही नहीं देना चाहते।
देखिए, और आपको जब्बार यहां से, यहां से देखिए जो भ्रमित लोग हैं, मैं भी, मैं भी तमाम लोगों से कहूंगा,
इसलिए मैं कुलदीप आपसे भी कहूंगा और उन तमाम लोगों से कहूंगा कि के, के कम से कम इस मौके को गनीमत समझिए कि इसी NRC के बहाने आपके सारे दस्तावेज पूरे हो जाएंगे, आप अपने दस्तावेजों की फिक्र कर लीजिए, आप प्रमाणित तौर पर नागरिक हो जाएंगे।
हाँ। हाँ, आप प्रमाणित तौर पर इस देश के नागरिक हो जाएंगे।
क्योंकि आप अगर अभी नहीं करते हैं, चलिए छोड़ दीजिए, 2019 चल रहा है, 2029, 39, अगली 21वीं 22वीं सदी के अंदर कभी ना कभी तो ऐसा वक्त आएगा ना जब आपके बच्चों को, अगली जनरेशन को, अगली पीढ़ी को आपके अपने पुराने कागजात की फिक्र करनी पड़ेगी, उस वक्त के वक्त की जरूरत क्या होगी, कैसी सिचुएशन होगी।
हम्म।
तो आप अपने एतबार से अपने ही वक्त में क्यों नहीं अपने दस्तावेजों को बनवाने की फिक्र कर लेते हैं, और जिसका प्रावधान सरकार कर रही है।
और यहां पर जब्बार मैं ये कहना चाहूंगा, सबसे जो कंटेंशियस इश्यू था और जो प्रमुख बिंदु था उस तक हम पहुंच गए थे कि क्या हो सकता है, किस बात की शंका हो सकती है। लेकिन मैं दर्शकों को यह बताना चाहूंगा कि जो भीड़ जितनी बाहर निकलकर हिंसक गतिविधियों पर आमादा हो रही है, शायद वो इस बिंदु तक तो पहुंची भी नहीं है। उसे लगता है कि हमारी नागरिकता चली जाएगी, ये बिल ऐसा है कि हमारी नागरिकता चली जाएगी, ऐसा हरगिज नहीं है। आपकी नागरिकता बिल्कुल, क्योंकि खुद गृह मंत्री ये कह चुके हैं ये नागरिकता देने वाला बिल है, ये लेने वाला बिल नहीं। अब रही बात के दरअसल बाकी जो समुदाय है, बाकी जो धर्म है, वो इस बिल से अलग है। अगर वो अपने आप को प्रमाणित नहीं कर पाते हैं तो भी उनको नागरिकता दे दी जाएगी। अब क्या ऐसे समुदाय को जो आजकल सड़कों पर है उसको नागरिकता दे दी जाएगी? अगर वो दस्तावेज पेश भी नहीं कर पाया, दे दी जाएगी। जी हां, आप समझिए इस बात को, दे दी जाएगी। आ, कैसे? हमने जिस तरीके से अभी बताया कि आपको अगर आप अपने दस्तावेजों से प्रमाणित नहीं कर पा रहे हैं खुद को, तो आपके विटनेस, आपके रिश्तेदार, आपके मोहल्ले के वासी जो हैं वो आपको प्रमाणित कर सकते हैं।
या फिर सरकार उसमें जो एक क्राइटेरिया बनाती है कि इन लोगों की तरफ से दिया गया बयान या उनके विटनेस के तौर पर दी गई बातें, लिखी गई बातें, हम उसको एक्सेप्ट करेंगे, और सरकार ऐसा करने के लिए जा रही है, तो फिर दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए।
सरकार, हाँ, हम्म, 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 दिक्कत यही है कि सरकार ने देर कर दी है, अभी तक लोगों को समझ नहीं आया। लेकिन सरकार ने, मैं मानता हूं कि सरकार ने बार बार यह कहा है कि हमारी गुजारिश है कि पहले बिल को समझिए, कानून को समझिए।
मगर सरकार दो चीजों को बार बार ये कह रही है कि NRC और सीएए को मिक्सअप ना किया जाए।
यहां देखिए दोनों, दरअसल जब्बार, जब्बार यहां दरअसल,
अभी तो सीएए के बुनियाद पर ही लोग विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, और NRC का मुद्दा, NRC की बात नहीं हो रही है जी।
हाँ, एक सबसे बड़ा सवाल तो यह है कि अभी तो NRC की तो बात नहीं हो रही है, शायद वो देश भर में लागू हो भी ना पाए, ना हो, असंवैधानिक हो जाए।
जो असम के अंदर, जो असम के अंदर जो हुआ वो सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस, और देखा जाए तो एक तरीके से कहीं कहीं कांग्रेस पार्टी के वक्त में, राजीव गांधी की सरकार के वक्त से सारी प्रक्रिया की शुरुआत हुई थी। भारतीय जनता पार्टी आ, क्या चूंकि इस वक्त है और सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस रही है, इसलिए वहां पर NRC लागू की गई है।
और जब्बार, सबसे बड़ी दर्शकों को यह बताना चाहूंगा कि जो कानून है उस कानून के तहत तो नागरिकता, उस कानून के तहत तो नागरिकता किसी की नहीं जा रही, सबको इस बात का इत्मीनान कर लेना चाहिए।
मगर देश के अलग-अलग हिस्सों में NRC तभी लागू की जाएगी जब सारा माहौल बनेगा।
लेकिन बड़ी बात यह है कि ये जो बीच का पीरियड है ना जब्बार, इसमें क्या है कि विपक्ष को भी खुलकर खेलने का मौका मिल गया और उसके खुलकर खेलने का जो पूरा दृश्य है ना वो सरकार देखना भी चाहती है, और इसी बीच वो हिंसक गतिविधियां अंजाम देती हैं और इसी बीच भ्रम भ्रम में पड़ते हैं लोग, क्योंकि सरकार को भी, हाँ।
और जी, और ऐसे में ऐसे में ऐसे में आरोप प्रत्यारोप का दौर खूब चल रहा है जी। आप विपक्ष ये कहते हैं कि साहब सरकार अपने वोट का या फिर यूं कहें कि बहुसंख्यक वोटर्स का ध्रुवीकरण करने की कोशिश के लिए कानून लेकर के आ रही है।
हाँ, और विपक्ष चाहता है कि जो वोट बैंक उसका छूटता जा रहा था, खास तौर पर देश की दूसरी बड़ी पार्टी जो है।
विपक्ष को ऐसा लगता है कि साहब सब कुछ है, छूटता जा रहा है, उनके साथ में वो खड़े हों और फिर उनको लगे कि उन, उन उस समुदाय के सबसे बड़े मसीहा यही हैं और इसीलिए सड़कों पर उनके साथ में या फिर टीवी स्टूडियो में बैठ करके बयानबाजी करके ऐसे लोग, ऐसे नेता, ऐसे प्रवक्ता अपनी बातों को रखते हैं और फिर उसका असर क्या होता है?
हम्म अब देखिए ना, चौदह लोगों की जब्बार जान जा चुकी है, चौदह लोगों की जान जा चुकी है।
असर सड़कों पर हिंसा के तौर पर सामने आती है।
ये कम आंकड़ा बता रहा हूं, हो सकता है इससे ज्यादा भी आंकड़ा हो। फिर आप देखिए रेलवे को करीब करीब सौ करोड़ रुपयों का नुकसान पहुंच चुका है। ये किसकी संपत्ति है? हमारी संपत्ति है। पुलिस के थाने जलाए गए हैं, कई चौकियां जलाई गई हैं, उसके बाद पुलिस वालों पर हमला किया गया। अब क्या हुआ बदले में? बहुत सी गिरफ्तारियां हो रही हैं। उत्तर प्रदेश में अगर गौर किया जाए तो ये कई हजारों में जाएंगी गिरफ्तारियां हिरासत में, और जिन पर नोटिस जारी कर उनसे पूछा गया है कि आप भी इसमें शामिल थे कि नहीं थे।
एक एक इलाके में, एक एक इलाके में तीन तीन हजार, पांच पांच हजार लोगों पर मुकदमे दर्ज किए गए।
हाँ, ऊपर से ऊपर से जिसने जो नुकसान पहुंचाया उसी से हर्जाना वसूल किया जाएगा।
जाहिर तौर पर जी,
तो ऐसे प्रदर्शनों से आपको कुछ हासिल नहीं होने वाला है। किसी को भी हिंसक प्रदर्शन तो बिल्कुल शामिल मत होइए। सबसे बड़ी बात रही कि अभी तो कैब कानून आया है, इसके तहत तो किसी की नागरिकता नहीं जा रही। जब NRC आएगा तब हो सकता है कि इसकी मुखालफत इस अंदाज में की जा सके। हालांकि हिंसक गतिविधियों को उस वक्त भी नहीं अनुमति मिलेगी, लेकिन यह आपको शर्तिया बता दिया जाता है कि इंतजार आपको करना चाहिए, क्योंकि सरकार ने अभी फिलहाल सभी प्रावधान खुले रखे हैं।
मगर इंतजार तो करना चाहिए कुलदीप, जब देश के अलग-अलग हिस्सों में या पूरे देश में जी, जब पूरे देश में NRC लागू की जाएगी उस वक्त सरकार किस किस्म की क्लैरिटी लाती है, लोगों के साथ में कैसा संवाद करती है, कैसे उनको संतुष्ट करती है, जिन लोगों के कागजात जो, या अब सरकार अगर देश भर में लागने से पहले ये कहती है कि साहब हम अगले छह महीने के बाद में NRC लागू करने जा रहे हैं, उससे पहले आप लोगों के पास में एक साल का वक्त है, अपने अपने दस्तावेज को सही कर लीजिए, हम ये ये कैंप लगा रहे, हम ये ये कैंप लगा रहे हैं इन इन जगहों पर, फिर दिक्कत कहां है?
लेकिन जब्बार सरकार भले ही NRC लागू करे, जब्बार NRC लागू करे, लेकिन उससे पहले सरकार को पता होना चाहिए उसके देश में कैसे आंकड़े हैं, आंकड़े गरीबों के कितने आंकड़े हैं, और धार्मिक आधार पर जो लोग गरीब हैं, जिन पर तलवार थोड़ी लटकी हुई है ऐसा महसूस होता है, उनको पूरी तरह से विश्वास में लेना चाहिए।
बिल्कुल जाहिर तौर पर, मगर वो विश्वास में लेना जरूरी भी है और जो शंकाएं हैं उनको दूर किया जाए।
और विश्वास में लेने के लिए जरूरी है कि जो नागरिक है, हाँ,
अब सबसे बड़ी शंका यह है कि जिन, जैसा कि आपने जो चिंता जाहिर की कि जिन लोगों के पास में सही दस्तावेज नहीं है, सन इकहत्तर के वक्त के दस्तावेज नहीं है, उससे पहले के नहीं आया, या जो जो इसमें डेडलाइन दी गई है उसके पहले के नहीं है, उन लोगों का क्या?
तो सरकार ने अभी देश भर में NRC लागू करने का ऐलान तो बात तो कही, लेकिन ऐलान तो नहीं हुआ, डेडलाइन दी नहीं गई है। हो सकता है कि सरकार देश भर में NRC लागू करने से पहले एक टाइम पीरियड दे, छह महीने का, आठ महीने का, एक साल का, कि इस पीरियड में आप लोग अपने अपने दस्तावेजों को खंगालिए, या ये ये प्रावधान है जिसके पास में कुछ भी नहीं है वो इन इन जगहों से दस्तावेज बनवाए और इसके बाद में उसे सबमिट करे, फिर उसके बाद लाया जाए।
और और हिंसक गतिविधियों से इसलिए भी दूर रहे जब्बार, क्योंकि अगर आपके पास किसी के पास खुद को खुद का प्रमाण देने के दस्तावेज नहीं होंगे तो आपको खुद की सोसाइटी की जरूरत पड़ेगी, खुद के मौलवियों की जरूरत पड़ेगी, या खुद के जो भी आपके धर्म सम्मत आपके जो नेता बनते हैं उनकी जरूरत पड़ेगी, तो उनके सामने अपनी छवि को बरकरार रखिए।
जी
यह भी एक बड़ा जरूरी मैटर है, यह भी, क्योंकि प्रदर्शनकारी जो हिंसक होंगे, जो नामजद हो जाएंगे, गिरफ्तार होंगे ऐसे मामलों में, शायद उनके विटनेस के लिए फिर कोई ना आए आगे।
छवि, और हालांकि अपील तो बार बार जी बार बार धर्मगुरुओं की तरफ से भी अपील की जा रही है। जी R9 टीवी की तरफ से हम लोग लगातार अपील कर रहे हैं और लोग भी बढ़ चढ़ करके अपील कर रहे हैं कि इस मामले को जरा समझिए और इसकी बुनियाद पर ही दरअसल अब आप लोग जो हिंसा कर रहे हैं उससे पीछे आइए, क्योंकि इस हिंसा से किसी का फायदा नहीं होना होने वाला सिवाय आपका नुकसान, क्योंकि जो पब्लिक प्रॉपर्टीज है, सरकार की संपत्ति, वो भी तो जनता की ही संपत्ति है और ऐसी स्थिति में क्लैरिटी रखना बहुत जरूरी है, लोगों को पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए।
और उससे ज्यादा जरूरी समझना लोगों को यह भी समझना चाहिए कि अभी जो पूरा मामला है वो संवैधानिक है, असंवैधानिक है, इस बात की परख होगी।
जी
सुप्रीम कोर्ट में यह मामला जा चुका है, कई याचिकाएं दायर हो चुकी हैं। 22 जनवरी को अब सुप्रीम कोर्ट इसकी सुनवाई भी करेगा।
और सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई भी करेगा, जवाब भी मांगा है कि आखिर क्या है, इस पर क्लैरिटी दीजिए।
और अगर वो संवैधानिक है, अगर वो संवैधानिक है और फिर आप इस तरीके की हिंसक गतिविधियां करते हैं तो फिर आप कहीं से भी नागरिक नहीं माने जाएंगे, है ना।
जी और यही वजह है कि हम जी और
और सरकार, सुप्रीम कोर्ट एक पेज पर आ जाता है, संविधान एक पेज पर आ जाता है, तो फिर आपको समझना होगा कि इन हिंसक गतिविधियों से कुछ हासिल नहीं होने वाला।
कुछ हासिल होने वाला नहीं। यही वजह कि हम बार बार आपसे यही कह रहे हैं कि पहले इस बिल को समझिए, NRC को समझिए, दोनों को मिक्सअप मत कीजिए, दोनों की जरूरतों को समझिए, सरकार की मंशा को समझिए, क्योंकि ये बिल, ये एक्ट दरअसल किसी की मदद करने वाला है, आपकी नागरिकता को छीनने वाला कतई नहीं है।
क्योंकि हाँ, और अभी ये जो एक्ट आ रहा है सी डबल ए जो लागू हुआ है, हाँ, और जो सी डबल ए लागू हुआ है उसमें सिर्फ अभी कुछ हजार लोगों को नागरिकता मिलनी है, उससे किसी की जानी नहीं है, हरगिज नहीं जानी है।
मगर NRC पर क्लैरिटी रखें, मिलने चलिए, और चूंकि यहां पर वक्त की एक समय सीमा, कुलदीप वक्त खत्म हो रहा है, इसलिए इजाजत लेना चाहेंगे दर्शकों से।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप इस प्रोग्राम में जुड़े और समझने की कोशिश शायद आपने की होगी। और आइंदा कम से कम हिंसक गतिविधियों से प्लीज दूर रहिए, क्योंकि इससे नुकसान ही पहुंचता है, खुद को भी, देश को भी।
देखते रहिए R9 टीवी। नमस्कार।